आपकी उम्र के हिसाब से क्या होना चाहिए आपका Investment मिक्स, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, ये एक सवाल है जो मुझसे बहुत लोगों ने पूछा है कि मैं 25 साल का हूँ, 35 साल का हूँ, 40 साल का हूँ, लेकिन Investment अभी तक शुरू नहीं करी है, तो क्या होना चाहिए मेरा Investment अप्रोच, क्या होना चाहिए मेरा Investment मिक्स? Stocks भी हैं, Fixed Deposit भी हैं, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स भी हैं, गोल्ड भी है, रियल एस्टेट भी है, crypto भी है। What should be the mechanism to evaluate all of them and क्या उनका शेयर होना चाहिए? इस वीडियो में ये सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगा। बेसिकली तीन सवाल। नंबर एक, आपकी इरिस्पेक्टिव ऑफ कितनी भी उम्र हो, what are the things that you have to bear in mind before you even start investing? Number दो, Emergency Fund कैसे बनाया जाता है और उसका अप्रोच क्या है? एंड then finally number तीन, आपका जो Investment अप्रोच होगा वो कितना होना चाहिए और उसका मिक्स क्या होना चाहिए। नंबर एक, Investing शुरू करने से पहले आप चाहे जितने भी साल के हों, 22 के हों, 32 के हों, 50 के हों, there are two things that you need to have, and इसके बारे में मैं अक्सर बात करता हूं, but it never harms to repeat it again. Number एक, हेल्थ इंश्योरेंस। हेल्थ इंश्योरेंस अपने परिवार के लिए, अपने माँ-बाप के लिए। अपने माँ-बाप की इंश्योरेंस आपकी इंश्योरेंस से अलग होनी चाहिए क्योंकि वो बुजुर्ग हैं, उनका हेल्थ इंश्योरेंस ज्यादा महंगा होगा। And if you club your parents with yourself, तो आप उनकी हाईएस्ट एज, जो भी आपके माँ या आपके बाप हैं, उनकी एज से आप प्राइस करेंगे। That is not a smart thing to do. तो अपने माँ-बाप को एक अलग हेल्थ इंश्योरेंस दीजिए, आप खुद के लिए और अपने परिवार के लिए अगर आप मैरिड हैं, बच्चे हैं, उनके लिए अलग हेल्थ इंश्योरेंस रखिए। But that is a necessity. पिछले दो सालों में इस दुनिया ने जो देखा है, होपफुली उसके थ्रू आपको पता चल गया होगा कि हेल्थ इंश्योरेंस बहुत बहुत क्रिटिकल है। नंबर दो, लाइफ इंश्योरेंस। खुदा ना खास्ता अगर आपको कुछ हो जाए और आप फैमिली के अर्निंग मेंबर हैं और ओनली अर्निंग मेंबर हैं, तो आप ये नहीं चाहते कि आपके जाने के बाद जब इनकम बंद हो जाएगी तो आपकी फैमिली को कुछ भी सफ़र करना पड़े। तो उनके लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है। लाइफ इंश्योरेंस लीजिए। Term plan is the best plan, जहां आप सबसे कम प्रीमियम देके सबसे ज़्यादा कवरेज ले सकते हैं। जो भी आपकी साल की आमदनी है उसका 20 मैक्सिमम 25 गुना should be your term insurance cover. तो अगर आप 5 लाख रुपए कमाते हैं तो 1 करोड़ का कवर, आइडियली सवा करोड़ का cover. And these two things are critical before you start any investing journey. इसके बाद आता है Emergency Fund. Emergency Fund उस चीज के लिए बनता है जहां खुदा ना खास्ता अगर आपकी इनकम बंद हो जाए for a short period of time, आपको शायद अपनी जॉब से निकाला गया है या कुछ सबैटिकल पे हैं या आपको कोई ऑपरेशन या कोई इलनेस या कोई फैमिली सिचुएशन की वजह से काम करना बंद करना पड़ा, what ever the reason may be, एक इमरजेंसी है जिसको आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते एंड उस पॉइंट के लिए आपके पास पैसे होने चाहिए। The minimum emergency fund amount should be 6 months of your basic monthly expenses and ideally 12 months of your basic monthly expenses. Basic monthly expenses क्या होते हैं? वो चीजें जो आपकी जरूरतें हैं। आपका रेंट हो गया, ईएमआई हो गया, खाने पीने का खर्चा हो गया, बिजली पानी का खर्चा हो गया, जरूरतों की चीजें, इच्छाएं नहीं, डिजायर्स नहीं, इन्वेस्टमेंट्स भी नहीं, जस्ट योर बेसिक नीड्स। उसका छह गुना इज द मिनिमम, बारह गुना is the ideal. Emergency fund को सबसे पहले आप बनाएंगे, Investing करना भूल जाइए क्योंकि emergency can come unannounced at any point of time. इस Emergency Fund को तीन भागों में बांटा जाता है, 70, 20, 10. 70% of this emergency fund should be in a fixed deposit. Fixed deposit एक बहुत ही बढ़िया तरीका है पैसे प्रोटेक्ट करने का, ग्रो करने का नहीं। ये आप जानते होंगे और आप मेरे वीडियो देखते हैं। तो Fixed Deposit में ये 70% पैसा डालिए। इंश्योर करिएगा कि कहीं भी जो भी आप Fixed Deposit यूज करें उसके टर्मिनेशन पे आपको कोई पेनल्टी क्लॉज या पेनल्टी अमाउंट नहीं देना होता है। 20% should be in your bank account, savings में है। हाँ, 2% पे पैसे जंग खा रहे हैं, लेकिन Emergency Fund का बेसिक नीड ही वही है, उसके बारे में चिंता मत करिए। And then 10% should be in liquid cash at any point of time at your home itself, कि अगर कभी भी जरूरत पड़े। That should be the split of the emergency fund. And with the life insurance and health insurance and the emergency fund, you are now ready, my friend, to start your investing journey. Investment करने के लिए the basic rule that is used is called the 50-30-20 rule. अक्सर लोग जब Investing के बारे में सोचते हैं तो ये सोचते हैं यार Investing का फायदा क्या है, हम अभी 25 साल के हैं, 30 साल के हैं, अभी तो लाइफ एंजॉय करने का वक्त है, पैसे कमाना शुरू किया है, अच्छे कपड़े खरीदना चाहते हैं, पार्टी करना चाहते हैं, वेकेशन करना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, फोन खरीदना चाहते हैं, Investing में सारे पैसे डाल दिए तो जब बूढ़े हो जाएंगे तब पैसा होगा, पर क्या करेंगे, दांत नहीं होंगे, ताकत नहीं होगी, शरीर नहीं होगा, उस पर अचार डालेंगे इस पैसे का। Absolutely, this is where budgeting comes in. Budgeting allows you to have segregations for each and every purpose of your life. 50-30-20 rule ये बताता है कि जो भी आपकी महीने की आमदनी है उसका 50%, 50% and no more should go towards your needs, आपकी जरूरतें, आपकी ईएमआई, आपका रेंट, आपके कपड़े, आपके खाने, कपड़े मतलब जरूरत के कपड़े, बॉडी के कपड़े नहीं, खाना, बिजली, स्कूल की फीस, इसका बेसिक बेसिक नीड्स, अपनी जरूरतें। इसके बिना आप जिंदगी जी भी नहीं सकते। That is where 50% of your amount goes, no more than that. 30% then goes towards your wants, आपकी इच्छाएं, आपके डिजायर्स। ये आपका फोन हो सकता है, आपकी गाड़ी हो सकती है, आपके वेकेशन हो सकता है, आपके पार्टी के कपड़े हो सकते हैं, बाहर खाना खाना हो सकता है। Whatever is it that you wish to do, you absolutely should do it, but you have to do it within this 30%. अगर ये 30% आपके उस महीने के लिए इनफ नहीं है because you want to make a bigger purchase. For example, आप पचास हजार रुपए महीना कमाते हैं after tax and all of that, हाँ, तीस परसेंट मतलब पंद्रह हजार रुपए। आप खरीदना चाहते हैं फोन, फोन है पैंतालीस हजार का, तो आप एक ही महीने में वो फोन नहीं खरीद सकते। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यू हैव टू प्लान कि अगर मैं ये पंद्रह हजार रुपए हर महीने अपनी इच्छाओं की तरफ डेडिकेट कर सकता हूं, मैं अपनी सारी बाकी इच्छाएं रोक दूंगा तीन महीने के लिए। In these three months I will have fifteen, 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 पैंतालीस हजार मैं वो फोन लूंगा, एंड उसके बाद से जो पंद्रह हजार होंगे that I can still continue with whatever wants I have. That is how you have to think about your budgeting. And then finally the twenty percent. This twenty percent is the bare minimum जो आपको हर महीने पूरी शिद्दत के साथ invest करना है, and there is no escaping this. अब ये जो investment है ट्वेंटी परसेंट की, this investment, how should you go about making this, what should be the split of it, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट है आपकी age. Your age is a very strong proxy for the kind of risk that you can take. अगर आप जवान हैं, बीस पच्चीस साल के हैं, then you can take a lot more risk. इसका मतलब ये नहीं है कि आप रिस्क लविंग हैं, इसका मतलब ये है कि खुदा ना खास्ता अगर आपकी इन्वेस्टमेंट्स को शॉर्ट टर्म में एक लॉस भी दिखता है, मटेरियल इंपैक्ट होता है, then you have time to recover from it. And that is what is called the risk propensity at an early age. लेकिन अगर आप पैंतीस चालीस साल के हैं तो आपकी फैमिली है शायद, आपकी ज़रूरतें ज़्यादा हैं, खर्चा ज़्यादा है, आप उतना ज़्यादा रिस्क भी नहीं ले सकते, और अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए आपके इन्वेस्टमेंट्स को तो आपके पास वक्त भी नहीं है टू रिकवर फ्रॉम दैट, क्योंकि आपकी ज़रूरतें बढ़ती ही रहेंगी और शायद तेजी से बढ़ेंगी। So your age is a very important determinant of what kind of risk you can take. ये जरूरी नहीं है, but this is a good guiding light. तो आपकी एज अगर एक्स है, then 100 minus X is a very important number, because that number tells you how much risk should you take. अगर आप 25 साल के हैं, 100 minus X is 75, इसका मतलब 75% of your total investment can go towards risky assets. ये रिस्की एसेट्स क्या हैं? Stocks हो गए, crypto हो गया। When I say risky, I don't mean कि इससे आप सट्टा खेल रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि ये गंदे एसेट्स हैं, इसका मतलब ये है that they are volatile. वो कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे जाएंगे, but over a long period of time they are bound to give you positive returns. So अगर आप शॉर्ट टर्म वॉलेटिलिटी या शॉर्ट टर्म ऊपर नीचे को इग्नोर करेंगे, over a long term period you will have healthy returns coming in. And then जो बाकी बच गया, अगर आप 25 साल के हैं तो 25% should go towards stable assets. ये स्टेबल एसेट्स वो हैं जो आपको एक प्रेडिक्टेबल रिटर्न देते हैं, लेकिन वो एक्साइटिंग रिटर्न कभी नहीं होगा, but it is required for stability.
तो आपके Fixed Deposits हो गए, आपके लॉन्ग टर्म Investments हो गई, नेशनल Investment प्लान हो गए, so on and so forth, इन सब के बारे में बात करेंगे। अगर आप 40 साल के हैं then suddenly the equation changes, क्योंकि 100 माइनस 40 इज 60, तो आप सिर्फ 60% इन रिस्की एसेट्स में डाल सकते हैं and 40% will go towards stable. अब स्टेबल एसेट्स कौन से हैं, रिस्की एसेट्स कौन से हैं, उनका मिक्स कैसे होना चाहिए, वो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले टैक्स बचाना है। सबसे पहले हमें टैक्स बचाना है। सरकार हमें टैक्स बचाने के लिए बहुत सारे मौके देती है and we have to maximise all of that, क्योंकि सरकार को क्यों पैसे दें अगर वो पैसे हमारे हैं। And then if the government is allowing us to save on taxes, we have to be smart and save on taxes. तो आप जो स्टेबल आपकी Investments हैं उसके परसेंटेज को आप अपने टैक्स सेविंग प्लान से कवर करेंगे। वो आपका ईपीएफ हो सकता है, पीपीएफ हो सकता है, नेशनल पेंशन स्कीम हो सकती है। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं देन ईएलएसएस मतलब इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स, उनमें invest कर सकते हैं। ये सारे जो हैं वो लॉक इन के साथ आते हैं। ईएलएसएस फॉर एग्जांपल 3 साल के लॉक इन के साथ आता है। प्रोविडेंट फंड अगर आप पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड डालते हैं तो वो 15 साल के लॉक इन के साथ आता है। ईपीएफ का कोई लॉक इन नहीं है, बट ऑफ कोर्स उसकी एक लिमिट है तो आप उतना ही invest कर सकते हैं, so on. But the idea is कि जो भी आपके स्टेबल Investments हैं, which is the X your age, वो आप टैक्स सेविंग से पूरा करेंगे, पूरा करने की कोशिश करेंगे। आप अगर होम लोन पे हैं तो उसका इंटरेस्ट अमाउंट भी इसमें जाता है। आप हेल्थ इंश्योरेंस जो लेते हैं उसका प्रीमियम अमाउंट भी इससे डिडक्ट होता है। आप अगर लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं तो उसका प्रीमियम अमाउंट भी इससे डिडक्ट होता है। तो बहुत तरीके हैं, 1.5 लाख रुपए तक एग्जेम्पशन मिलता है हमें, तो वी शुड अप्लाई दैट। और भी ज्यादा मिल सकता है जैसे जैसे लॉज चेंज होते रहेंगे, but the idea is that you should absolutely claim all tax benefits that the government allows. अगर इन सब के बावजूद आपका जो एक्स परसेंटेज स्टेबल एसेट्स में पूरा नहीं होता है, then a good stable asset to buy is gold. Gold please jewellery के फॉर्म में मत खरीदिएगा। Gold is to be bought in gold format and in digital format. A good option of that is called the Sovereign Gold Bond, SGB. ये सरकार हर क्वार्टर आई थिंक अनाउंस करती है। जब आप खरीदते हैं तो आपको गोल्ड की जो भी एप्रिसिएशन है वो तो मिलती है, उसके ऊपर ढाई परसेंट रिटर्न और मिलता है। So it's a fairly good stable investment to make. Gold, I think over the last 30 years has given an average of 8 to 10% return every year. तो उस पर अगर आप ढाई परसेंट और जोड़ देंगे, दस परसेंट के करीब करीब बहुत अच्छा स्टेबल Investment है, and you should 100% go for that.
Real estate becomes another one, लेकिन real estate will only be applicable आपका अगर जो एक्स है वो बड़ा है, which is why I keep saying कि प्लीज यंग एज में ना रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स मत करिए, क्योंकि आपके पास ना वो क्वांटम है करने का एंड उसका इतना रिटर्न भी नहीं है। रियल एस्टेट ने कभी भी stock market को बीट नहीं किया है, so it is not something that you should do at an early age. Later age में जब आप 40-50 के हो जाएंगे, so you have to invest 40-50% और you should invest 40-50% in stable assets. उसके चलते आप रियल एस्टेट में भी invest कर सकते हैं। Ideally commercial real estate, residential real estate में ज्यादा नहीं मिलता है। कमर्शियल रियल एस्टेट में कम से कम रेंटल यील्ड मिलती है, which can help you, and that is something which you can do. अब आते हैं the high return high risk assets. High return high risk assets में सबसे बढ़िया asset is the stock market. आप डायरेक्ट Stocks खरीद सकते हैं, but that requires a lot of research. You may not have the ability to do that, और you can buy a portfolio of stocks. Portfolio of stocks में दो options, mutual funds, small case. Mutual funds are great अगर आप जनरल मार्केट या इंडस्ट्री को ट्रैक करना चाहते हैं। तो मेरा डिजायर्ड म्यूचुअल फंड होता है कोई भी निफ्टी 50 जो हिंदुस्तान के टॉप 50 Stocks हैं उसका एक इंडेक्स फंड खरीद लीजिए। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, एच डी एफ सी का है, नावी का है, almost every bank I think has a Nifty 50 mutual fund index, index mutual fund, तो आप उसमें invest कर सकते हैं। S I P is a great idea to do that. जैसे जैसे हिंदुस्तान का stock market बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी investment बढ़ेंगी। सर खपाई कम, एक्सपर्ट्स पे भरोसा, बहुत low cost investments and very very good returns over a period of time. दूसरा small case. Small case is great क्योंकि स्मॉल केस एक आइडिया को रिप्रेजेंट करता है। तो आप टाटा के सारे Stocks खरीदना चाहते हैं, लेकिन किस फॉर्म में खरीदना है, तो हाउस ऑफ टाटा का आप स्मॉल केस ले सकते हैं। मैं पर्सनली मोमेंटम स्ट्रेटजी के स्मॉल केस खरीदता हूं, which ride on the short term momentum of stocks जो कि बढ़ रहे हैं और जैसे वो बढ़ रहे हैं थोड़ा सा और बढ़ेंगे बिफोर they start dipping, तो उस छोटे से पीरियड पे वो बेट लेते हैं and that gives high returns, but it is also very risky and I am willing to take that risk क्योंकि वो मेरे 100 माइनस एक्स परसेंट में लाई करता है। So these are the ways that you can actually invest in high risk, high return equities. The other one is crypto. Crypto, again, your personal choice. अगर आप बिलीव करते हैं तो करिए, नहीं बिलीव करते हैं तो प्लीज मत करिए। फोमो के चलते crypto में invest मत करिए। That is the wrong way to invest in crypto. समझने की कोशिश करिए कि crypto में आप क्यों invest कर रहे हैं। मैं पर्सनली सिर्फ 3 कॉइन्स में invest करता हूं। मैं कोई भी मीम कॉइन्स और कोई भी नए कॉइन्स में invest नहीं करता हूं। मैं इथीरियम में invest करता हूं, मैं बिटकॉइन में invest करता हूं और मैं सोलाना में invest करता हूं। My investment goal is to own 1 Bitcoin, 10 Ethereum and 100 Solana. That is what I am going towards. ये करीब करीब आज की डेट में 1.5 करोड़ रुपए का investment होगा। That is what I am moving towards. तो पूरे महीने जो भी मेरा investment होता है मैं धीरे-धीरे ये रेशियो में बिटकॉइन, इथीरियम और सोलाना खरीदता हूं। And that is something that I would recommend to you as well if crypto is something that you believe in. एक चीज जो मैं भूल गया था विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत लोग ये बोलते हैं कि Fixed Deposit में invest करते थे क्योंकि वो स्टेबल है, एंड मैं Fixed Deposits का alternative आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। Fixed Deposits may not be the best for you क्योंकि Fixed Deposits पे नंबर वन टैक्स लगता है, एंड अगर आप हाईएस्ट टैक्स ब्रैकेट में हैं विच इज थर्टी परसेंट, तो आप जो भी रेट ऑफ रिटर्न कमा रहे हैं जो कि करीब करीब पाँच परसेंट है, उसका तीस परसेंट तो आप हटा ही दीजिए, तो आपका साढ़े तीन परसेंट बच गया। इन्फ्लेशन अभी की डेट में छह से सात परसेंट है, विच मीन्स एवरी ईयर आप अपने पैसे साढ़े तीन परसेंट से गंवा रहे हैं। That is the loss in value of your money every single year अगर आप उसको Fixed Deposit में डालते हैं, which is why I would recommend कि Fixed Deposit के बजाय आप दो चॉइसेस कर सकते हैं। Number one, debt mutualfunds. ये वो mutualfunds हैं जो कंपनीज के डेट में invest करते हैं, and because these are mutual funds run by large organisations backed by very experienced managers, तो आपका जो रिस्क है वो सिग्निफिकेंटली लेसर है। Of course it is not zero. Fixed Deposits में रिस्क ऑलमोस्ट जीरो होता है, यहाँ there is a level of risk, but because of the risk you also get better return than Fixed Deposits. The second option is corporate bonds. Corporate bonds directly companies issue करती हैं, just like a fixed deposit, but imagine not a bank but a company giving it. तो कंपनी स्टेबल फिक्स्ड रिटर्न देती है and it typically is a one to three year horizon जिसमें आपको वो रिटर्न मिलता है। Mint Wealth is a great option to evaluate and to explore corporate bonds. Again, risky है to the sense, in the sense कि ये कंपनी दे रही है, एक बैंक नहीं दे रहा है, सरकार का बैक नहीं है। But the good thing about say something like a Mint Wealth which is the platform, कि ये सारे जो सिक्योर्ड बॉन्ड्स होते हैं, मतलब इनकी जो बैकिंग होती है वो कंपनी एसेट से बैक्ड होती है, and there is a very very tedious and a in depth evaluation of these bonds that is done at the level of the platform before it goes out to the general public. तो ये अच्छे मेरे हिसाब से ऑल्टरनेटिव्स हैं टू Fixed Deposit अगर आप स्टेबल इनकम पे कंसिडर करना चाहते हैं। The same thing around gold. बहुत सारे लोग बोलते हैं यार gold may not be really good क्योंकि लेटली गोल्ड का प्राइस ऑलमोस्ट फ्लैट है, तो क्या करें क्या नहीं करें। उसके लिए for example a great solution is all weather investing small case. All weather investing small case जो है वो डेट में, गोल्ड में और इक्विटी में invest करता है, so you are balanced in that sense. इसी की वजह से रिटर्न बहुत अच्छा या बहुत हाई नहीं है, बट स्टेबिलिटी बहुत बढ़िया है। And if you are looking for that stability and don't want to invest only in gold, then something like an all weather investing is a great start for you from a small case perspective. This is how you should think about your portfolio. In summary, X, which is your age, is the most important determinant. आपका 50-30-20 rule ये डिटरमिन करेगा कि कितना investment अमाउंट है, which should be at least 20% of your monthly income. And वो जो 20% है वो स्प्लिट होगा स्टेबल और हाई रिटर्न एसेट्स में। The mix will be determined by your age. 100 minus X goes into high return, X goes into stable return. Stable return हो गए आपके टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट्स, Gold, fixed income instruments and आपके हाई रिटर्न इंस्ट्रूमेंट्स हो गए इक्विटी जो कि डायरेक्ट Stocks हो सकते हैं अगर आप रिसर्च कर सकते हैं, mutualfunds हो सकते हैं, स्मॉल केस हो सकते हैं, प्लस crypto. रियल एस्टेट बहुत later on and only in the stable category, not in the high return category, because my experience is कि वो ज्यादा स्टेबल रिटर्न ही देते हैं, हाई रिटर्न नहीं देते हैं। When you have all of this in your hand, you understand कि आप जिस भी उम्र के हैं आपको कैसे अपनी Investing जर्नी शुरू करनी है। The worst thing that you can do is to say कि मैं लेट हो चुका हूं। You are not late, but every single day that you do not invest is a day that you are not letting compounding take over your investments. I hope this was useful. Ankur Warikoo signing off. My first book, Do Epic Shit, is now out. I would love for you to buy a copy of Do Epic Shit on Amazon.in.